स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो का टॉपिक है 25 बाई 50 house plan. इसको हमने डिज़ाइन किया है मैक्सिमम वास्तु के हिसाब से। चलिए हम थोड़ा सा प्लॉट डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसका अगर हम गज में कैलकुलेट करते हैं तो कितना बनता है। इसका जो गज एरिया होगा वो 140 गज बनेगा। प्लस अगर हम स्क्वायर फीट में इसको कन्वर्ट करते हैं तो हमारा 1200 स्क्वायर फीट बनता है। और ये प्लॉट चारों साइड से ओपन है, इसमें आपका कोई वेंटिलेशन की कमी नहीं होगी, फुली वेंटिलेशन होगा इसमें। प्लस इस प्लॉट को हमने डिज़ाइन किया है वास्तु के हिसाब से। इस वीडियो में जो डिटेल होने वाली है वो है आपका 2D plan, जिसको आप नक्शा भी बोलते हैं, 3D interior plan, जिसमें आपको इंटीरियर से रिलेटेड कुछ आइडियाज़ मिल जाते हैं। प्लस इसका फ्रंट डिज़ाइन, इसका फ्रंट लुक कैसा होगा वो भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहें क्योंकि ये काफ़ी यूनिक प्लान है और यूनिक साइज़ भी है, जिससे मैक्सिमम लोगों को बेनिफिट मिल सकता है। ये हमारा 3D interior plan है। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ों के आइडियाज़ मिल जाते हैं, जैसे फ्लोरिंग, कलर कॉम्बिनेशन, प्लस कौन सी चीज़ें कहाँ रखी गई है, उसका exact height and place, plus और भी बहुत सारी छोटी-छोटी डिटेल हैं जो इसमें मिल जाती हैं आपको। ये हमारा मेन गेट एंट्रेंस है, जिसका साइज़ है 9 से 10 फुट आप रख सकते हैं, ठीक है। प्लस इस गेट के अंदर भी एक छोटा सा एक गेट दे सकते हैं जो कि जनरल पर्पस के लिए यूज़ होगा। प्लस आप देख लीजिए कि ये रोड लेवल है और ये आपका पार्किंग लेवल है, जो कि रोड लेवल से काफ़ी ऊंचाई पे है। तो इस तरीके से आप अपने घर का जो है लेवल को मेंटेन रखें। इससे क्या होता है कि कल को अगर आपका रोड लेवल ऊपर आता है तो इससे भी आपको कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक है। लॉन्ग लाइफ घर को रेनोवेट करने की ज़रूरत ना पड़े। चलिए अब हम बात करेंगे कि हमारा पार्किंग एरिया में जो है क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं। पार्किंग एरिया में हमारी जो ये हमारी कार पार्किंग आ जाती है यहाँ पे, प्लस ये हमारा सीढ़ी आ जाता है यहाँ पे, प्लस आपको गार्डनिंग एरिया मिल जाती है यहाँ पे, ठीक है। और सीढ़ी के नीचे आप यहाँ पे बाइक पार्क कर सकते हैं। प्लस ये जो सीढ़ी है कुछ इस तरीके से हम फर्स्ट फ्लोर पे पहुँच रहे हैं। यहाँ से हम अप करते हैं, प्लस ये हमारी मिड लैंडिंग है। मिड लैंडिंग से क्या है कि हम ऐसे घूम के यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर पे पहुँच जाते हैं। ये बाहर सीढ़ी देने का मेन रीज़न ये था कि इससे कि अगर दो भाई हैं तो पर फ्लोर के हिसाब से ले सकते हैं और वो बिना किसी को डिस्टर्ब किए ग्राउंड टू फर्स्ट फ्लोर पे जा सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे ड्राइंग रूम को, ड्राइंग रूम की। तो ड्राइंग रूम में देख लीजिए कि हमने किस तरीके से सोफ़ा प्लेस किया हुआ है।
ठीक है, पीछे वॉलपेपर लिया है, दोनों साइड में साइड टेबल्स वगैरह ये सारी चीज़ें हैं, प्लस सामने आपकी एलसीडी आ जाती है। उसके बाद हम बात करते हैं कॉमन बाथरूम की। तो यहाँ पे हमने एक छोटा सा पाउडर रूम दिया हुआ है। ये आपका डब्ल्यूसी और एक वॉश बेसिन देके, प्लस ये आपका एक वॉशिंग एरिया है, प्लस अगर आप इसमें वेदिंग एरिया भी यूज़ करना चाहें तो आप कर सकते हैं। और यहाँ पे जो ड्राइंग रूम और ये टॉयलेट का जो ये जो स्पेस ओपन है, यहाँ पे हम एक आर्क बना सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में। प्लस यहाँ पे हम किचन की बात करें तो किचन और डाइनिंग हमने कंबाइंड रखा हुआ है, जैसा कि आप देख लीजिए। यहाँ पे एल शेप में काउंटर है, प्लस सामने आपका फ्रीजर है बड़ा सा तीन फुट का। ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने यहाँ पे इसको दिया है। प्लस यहाँ पे हमने यहाँ पे six seater dining table place किया है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे फोर सीटर भी लगा सकते हैं, कोई स्पेस की कोई कमी नहीं होगी। प्लस विंडो आप देखते चलिए कि आपको हर जगह आपको विंडो मिल रही है। ठीक है, अब हम बात करेंगे रूम्स की। तो रूम्स में आपका जो साइजेस दोनों का रूम का है वो सेम है। प्लस यहाँ पे आपको अलमारी मिल जाती है। इसको मैं दूसरे साइड से दिखाता हूँ। कुछ इस तरीके से हमने डिज़ाइन किया है अपने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से। उनको स्टडी टेबल चाहिए था दोनों रूम में, तो इसलिए हमने एज ए स्टडी टेबल इसको ट्रीट किया है। आप चाहे तो इसको ड्रेसिंग बना सकते हैं, या फिर वो नहीं चाहिए तो आपको पूल पूरी अलमारी आप ले सकते हैं। ठीक है, ये सारे ऑप्शन हैं आपके पास। प्लस हम बात करेंगे यहाँ पे बाथरूम की, क्योंकि हमने बाथरूम जो है काफ़ी बड़े साइज़ के बनाए हैं। यहाँ पे आपका बाथ टब आ जाता है। उसके बाद ये हमने वॉल पार्टीशन कुछ इस तरीके से की हुई है, आप भी कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। और ये आपका डब्ल्यूसी हो गया और ये आपकी एक वैनिटी हो गई। इसमें जो वॉश बेसिन है वो काउंटर वॉश बेसिन हमने रखा हुआ है, काउंटर के ऊपर रखने वाला वो है। ठीक है, प्लस यहाँ पे जो ये है वेदिंग एरिया है, शावर स्पेस जिसको बोलते हैं। यहाँ पे आप खड़े होकर भी नहा सकते हैं, बैठ के भी नहा सकते हैं। अगर आप इसको चाहें तो स्टीम बाथ भी बना सकते हैं। ठीक है, तो इतना बड़ा बाथरूम है जिसमें सारी फैसिलिटीज़ हैं, आप इस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं। अब हम थोड़ा सा इसके पिक्चर्स देख लेते हैं।
ये हमारा 2D plan है। इसमें आपको मैक्सिमम डिटेल देने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी Costing की। इसका एक फ्लोर बनाने में कम से कम जो खर्चा होगा आपका वो 15 से 18 लाख रुपए खर्चा होने वाला है। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं कि वास्तु, कि इसको हम किस फेस में रखें तो हमें मैक्सिमम वास्तु मिलने वाला है। तो इसको अगर आप ईस्ट फेसिंग में बनाते हैं तो आपको मैक्सिमम वास्तु मिलने वाला है, प्लस थोड़े से चेंजेस भी आपको करने होंगे। ठीक है, पहला चेंजेस होगा आपका एंट्रेंस का। एंट्रेंस आप या तो यहाँ पे रख लीजिए, ठीक है, या फिर आप यहाँ पे रख सकते हैं। उस हिसाब से आपको सीढ़ी को थोड़ा बहुत एडजस्ट करना होगा, वो आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इस फेसिंग अगर आप रखते हैं तो आपको मैक्सिमम वास्तु मिलता है। दूसरा, अगर आप इसको साउथ फेसिंग, रोड आपका इस साइड है तो आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बस पार्किंग के एरिया के लिए आपको पार्किंग ये यूज़ करना पड़ेगा, उसके हिसाब से थोड़ा बहुत सीढ़ी को एडजस्ट करना होगा जिससे कि आपको मैक्सिमम लेंथ 16 फुट कम से कम मिल सके। तो उस हिसाब से आप कर सकते हैं, इसमें आपको कोई चेंजेस नहीं करना है। और ये अगर रही बात पाउडर रूम की जो नॉर्थ में आ रहा है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली क्योंकि ये रेयर यूज़ है। जब गेस्ट आएंगे तभी यूज़ होगा, अदरवाइज़ कोई इसको यूज़ नहीं करेगा। चलिए अब हम बात करते हैं साइजेस वगैरह की। तो साइजेस हमारा जो पार्किंग का एरिया है 12 फुट यहाँ से लेके यहाँ तक 12 फुट है और 16 फुट इसकी पूरी लेंथ है इस यहाँ से लेके यहाँ तक। ठीक है, उसके बाद आपकी सीढ़ी देख लीजिए, 3 फुट वाइड में हमने चढ़ा रखा है और इसको 19 स्टेप पे हमने चढ़ाया हुआ है। और ये First फ्लोर पे पूरी यहाँ पे लैंडिंग बनेगी, ये आपका ईस्ट फेसिंग बन सकता है। First फ्लोर का जो होगा वो ईस्ट फेसिंग बनेगा क्योंकि ये हमने यहाँ पे लैंडिंग दी हुई है। ड्राइंग रूम का जो साइज़ है वो 11 फुट 7 इंच बाई 13 फुट का ये ड्राइंग रूम है। इसमें यहाँ पे सोफ़ा प्लस यहाँ पे भी सोफ़ा प्लस यहाँ पे सामने आपका एलसीडी आ जाएगा। इस तरीके से आप डिज़ाइन कर सकते हैं। प्लस ये ड्राइंग और सॉरी डाइनिंग और किचन का जो एरिया है वो टोटल 11 फुट 7 इंच बाय 13 फुट 6 इंच है। 13 फुट 6 इंच इसकी लेंथ है पूरी और 11 फुट 7 इंच इसकी विड्थ है। यहाँ पे आपका सिंक, यहाँ पे कुकटॉप और यहाँ पे आपका ये जो है यहाँ पे आप फ्रिज लगा सकते हैं। ठीक है, इस हिसाब से। ये पाउडर रूम की बात करूँ तो यहाँ पे छः बाई तीन फुट छः इंच का पाउडर रूम है। ये विड्थ छः फुट है और तीन फुट छः इंच इसकी लेंथ है। वॉशिंग एरिया भी हमने छः फुट बाई तीन फुट का दिया हुआ है।
प्लस उसके बाद हम बेडरूम की बात करते हैं। बेडरूम के साइजेस दोनों में सेम है। बेड का भी स्टैंडर्ड साइज़ है, अलमारी भी आपको मिल जाती है। प्लस यहाँ पे स्टडी टेबल जैसा मैंने थ्री में आपको बताया था। प्लस यहाँ पे आप सिटिंग भी ऐड कर सकते हैं। ये ऑप्शनल है, आप रखना चाहें तो रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी चौड़ा है, ग्यारह तेरह बाई साढ़े ग्यारह फुट का एक बेडरूम है। प्लस ये आपका बाथरूम का साइज़ है ग्यारह फुट सात इंच हमने पूरी विड्थ ले रखी है, प्लस चार फुट छः इंच आपकी पूरी लेंथ है। और हाँ, अगर आपको ये बाथ टब यूज़ करना है तो आप एक बार मार्केट में ज़रूर विजिट करें या फिर ऑनलाइन चेक कर लें कि साइजेस क्या अवेलेबल है किस कंपनी में। एम mm के हिसाब से वहाँ पे साइजेस मिलेंगे आपको, ठीक है, उसी हिसाब से अपना स्पेस छोड़ें। ये हमारा फ्रंट एलिवेशन डिज़ाइन है जो काफ़ी सिंपल और सुंदर है। ऐसा आप अपने घर का भी डिज़ाइन बना सकते हैं। इसमें हमने आपको दिखाया कि बाहर से आपका एक्चुअली में घर कैसा दिखेगा। यहाँ पे हमने ग्रीनरी ऐड की है, प्लस आपकी कार पार्किंग है, प्लस सीढ़ी में हमने रेलिंग ऐड किया हुआ है, प्लस इस लैंडिंग को एक कॉलम की सपोर्ट थी वो हमने यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है। प्लस आप यहाँ पे इस सीढ़ी के नीचे जो है एक बाइक पार्क कर सकते हैं, गार्डनिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं आराम से। प्लस ये जो आप प्रोजेक्शन देख रहे हैं ये आपको एंट्रेंस के हाईलाइट के लिए हमने यहाँ पे ऐड किया है। और ये जस्ट आपका जो मेन डोर होगा, यहाँ पे देख लीजिए, ये आपका मेन डोर है, जस्ट इसके ऊपर ही होगा ये प्रोजेक्शन। आप अगर इसको 9 फुट पे रखना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन है, आप 9 फुट पे रख सकते हैं। उसमें क्या होगा कि ये जो आप देख रहे हैं ये ग्रे ऊपर का लाइन, ये इन्वर्टेड बीम है, आपकी लटक बीम नहीं होगी, ये इन्वर्टेड होगी, ऊपर से होगी, प्लस नीचे आप स्लैब कास्ट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप बना सकते हैं इसको। प्लस साइड में जो है जो विंडो थी हमने उसके ऊपर प्रोजेक्शन डाला हुआ है, प्रोजेक्शन के सपोर्ट के लिए हमने यहाँ पे एल बैंड डाला हुआ है। तो इस तरीके से भी आप मेंशन कर सकते हैं। मटेरियल की बात करें तो मटेरियल हमने यहाँ पे स्टोन टाइल यूज़ किया हुआ है। प्लस यहाँ पे हमने ये जो कलर आप देख रहे हैं ये कलर है नॉर्मल पेंट, प्लस ये प्लास्टर में हमने ग्रूविंग की हुई है जिसको हमने वाइट कलर कर रखा है। तो ठीक है, इसमें ज़्यादा कॉस्ट नहीं पड़ने वाला आपका, इसलिए आप इस तरीके से भी कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। प्लस ये आपका ब्लूइश टोन में जो है ग्रे कलर है, आप इस कलर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर जो नॉर्मल ग्रे होता है आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। प्लस इसकी जो टॉपिंग है वो हमने वाइट रखी है। तो ये सारे कलर कॉम्बिनेशन फॉलो करके आप अपने घर का भी डिज़ाइन कर सकते हैं। इसकी पिक्चर्स मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। प्लस अगर आपको अपने घर का डिज़ाइन करवाना है तो हमारी टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।